तो दोस्तों देखेंगे हमारे डिस्प्ले पर fingerprint लॉक लगा है, जैसे दोस्तों अपना फिंगर लगाएंगे तुरंत अनलॉक हो जाएगा। दोस्तों अगर आपके पास है Poco M6 Pro 5G phone और उस फ़ोन में दोस्तों मेरी तरह डिस्प्ले पर fingerprint लॉक लगाना चाहते हो तो कैसे लगाओगे, यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों आपको पता है साइड में fingerprint दिया गया है, लेकिन मेरी तरह डिस्प्ले पर भी लगाना चाहते हो तो कैसे लगाओगे, इसके लिए करना क्या है, सिंपली आपको अपने फ़ोन की setting को ओपन करना है, नीचे को स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पे मिलेगा पासवर्ड सिक्योरिटी, यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको स्क्रीन लॉक के साथ में फेस लॉक भी लगा लेना है, ठीक है। इतना करने के बाद में आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ से बैक आना है और यहाँ पे आप देख लीजिए आपके फ़ोन में दोस्तों एक थीम्स के नाम से एप्लीकेशन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ सर्च बार पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको एक कीवर्ड लिखना है, ठीक है। जो कीवर्ड लिखना है मैं वो अभी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखना है कूलेक्स यू आई, इस तरह से लिख के सर्च कर देंगे, ये वाला थीम आएगा, इस पर क्लिक करेंगे, डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर लेना है और जब थोड़ी देर वेट करना है जब तक ये दोस्तों डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे सक्सेसफुली हमारा डाउनलोड हो चुका है। जैसे डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे अप्लाई कस्टमाइज़ का ऑप्शन आएगा तो आपको कस्टमाइज़ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों हो सकता है ये सभी टिक आपको पहली बार लगे मिले, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, ये सभी टिक हटा देना है, ऊपर लॉक स्क्रीन वाला टिक आपको सिर्फ लगे रहने देना है और सिंपली अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक कर लेंगे यहाँ से सीधा बैक चले जाना है, ठीक है। बैक जाएंगे, यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा, उसके बाद में आ जाएगा। यहाँ अपने पावर बटन को हम दबाएंगे, अब दोस्तों फिर से दबाएंगे और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे हमारे डिस्प्ले पर fingerprint लॉक लगा है। जैसे अपना फिंगर लगाएंगे तुरंत अनलॉक हो जाएगा। एक बार फिर से दिखा दें, अपने पावर बटन को ऑफ करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों फिर से ऑन करेंगे, यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले पर fingerprint लॉक लगा है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे दो थीम मिलती हैं, इस साइड करेंगे तो ये वाला थीम और अच्छा लगता है, चाहे तो ये भी यूज कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं ये दोस्तों एक थीम है और ये दोस्तों फेस लॉक इसीलिए मैंने बताया था क्योंकि ये दोस्तों फेस लॉक से कनेक्ट रहता है, फेस सिर्फ आपका देखता है और लोगों को ऐसा लगता है कि फ़ोन में in display fingerprint दिया गया है, ठीक है। तो दोस्तों सिंपली अपने डिस्प्ले पर fingerprint लॉक लगाएंगे और ऑन हो जाएगा।